दोस्तों, यदि आप कुवैत में रहते हो और कुवैत के तरीन खबरों से हमेशा वाकिफ रहना चाहते हो तो ये वीडियो को बिना स्किप का पूरा देखिए। चैनल पे नए हो या फिर पहली बार आए हो, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको हमेशा फ्री में दोस्तों मिलती रहे। तो साथियों, आज के वीडियो में दोस्तों सबसे पहली जो खबर आ रही है, Gulf citizen dies in accident. साथियों, public relation and media department की तरफ से बताया गया है कि फायर सर्विस डिपार्टमेंट जो है दोस्तों एक एक दोस्तों अरेबियन गल्फ स्ट्रीट में वहां पे एक दुर्घटना घटी है, जिनमें जिनमें दोस्तों एक गल्फ शख्स की वहां पे मौत हो गई। यानी वो गल्फ कंट्री का वो रहने वाला था, सऊदी अरेबिया का रहने वाला था। दोस्तों जैसा कि आप वीडियो आपको देखने देख आपको देखने को मिल रहा होगा कितनी वो खतरनाक एक्सीडेंट हुए, जिसके वजह से चलाने वाला वहीं पे मौके पे ही मौत हो गई। बस इतना पता चल पाया कि वो गल्फ कंट्री का रहने रहने वाला है और वो शख्स वहीं पे मौके पे मौत हो गई। अगली खबर दोस्तों जो आ रही है, two Indians arrested for peddling home made liquid. साथियों, अहमदी पुलिसमैन के तरफ से दो इंडियन शख्स को वहां पे गिरफ्तार किया गया है वफरा एरिया में। वो लोग क्या कर रहे थे, अपन जहां पे वो रहते थे वो लोग वो लोग वहां पे शराब बना बनाने का काम काफी दिनों से कर रहे थे। दोस्तों जब पुलिस वहां पे गश्त लगा रही थी, जब किसी के द्वारा वहां पे बोला गया तो जब जो चेकिंग की गई तो चेकिंग के दौरान लगभग लगभग वहां पे 400 बोतलों को दोस्तों पकड़ा गया है, जो कि वो लोग वहां पे बैठ वहां पे शराब काफी दिनों से बनाते थे, लोकल शराब, और ट्रक में ले जा ट्रक में ले जाकर दोस्तों वो लोग जगह जगह पे छुपाकर वो बेचते थे, जिसके वजह से दोस्तों वहां पे दोनों शख्स को गिरफ्तार कर लिया गया। दोनों को दोस्तों कानूनी कार्रवाई करके उन लोगों को जेल की सजा सुनाई जाएगी। अगली खबर दोस्तों आ रही, वो भी इंडिया और इंडिया और मिस्री को लेकर है। खबर दोस्तों ये Indian and Egyptian involve in a blood test fraud. दोस्तों वहां कुवैत के कोर्ट की तरफ से जज नासिर सलीम अल सब की तरफ से एक दो एक्सपर्ट को, एक इंडियन को और एक इजिप्शियन को वहां पे 10 सालों की सजा सुनाई है। वो लोग क्या कर रहे थे, फ्रॉड का काम करते थे दोस्तों। सबा अल सलीम हेल्थ लेबोरेटरी में वो लोग वो लोग क्या करते थे, ब्लड टेस्ट को लेकर दोस्तों वो लोग फर्जरी का काम करते थे, जिसके वजह से वो लोग पकड़े गए थे और काफी दिनों से ये काम ये लोग कर रहे थे, जिसके वजह से लगभग इस पर 5 केस को दर्ज किया गया था। फिलहाल दोनों शख्स को गिरफ्तार कुछ दिन पहले ही कर लिया गया था, 10 सालों की सजा सुनाई गई। तो दोस्तों ये सब काम बिल्कुल भी नहीं कीजिए, नहीं तो आप भी पकड़े जाओगे तो आप लोगों को भी सजा हो सकती है। वहां पे फॉर्जरी का काम दोस्तों बहुत ही वहां पे बड़ी सजा सुनाई जाती है। अगली अपडेट क्यों चलते हैं। अगली अपडेट दोस्तों आ रही demand for ticket witness rise. दोस्तों जैसा कि आप लोगों को पता होगा कि वहां पे टिकट की कीमतें जो है फरवरी के महीने में फरवरी के महीने में और मार्च के पहला वीक तक टिकट की कीमतें काफी ज्यादा होती है, क्योंकि उस वक्त लोग ज्यादा ट्रैवल करना पसंद करते हैं, क्योंकि वो वैकेशन का भी टाइम होता है, छुट्टियों का भी टाइम होता है, बच्चों का, लोग घूमना काफी ज्यादा पसंद करते हैं, जिसको लेकर तो जितनी भी वहां पे घूमने की जगहें हैं वो सभी जगहों का टिकट का किराया लगभग अट्ठासी परसेंट इंक्रीज कर गया है। यानी बहुत ही ज्यादा आपको महंगा भी टिकट मिलने वाला है लगभग पांच मार्च तक। पांच मार्च तक टिकट इतनी ज्यादा महंगा है कि टिकट लेना फिलहाल अभी वहां पे मुश्किल होने वाला है। तो ये ये दोस्तों अनाउंसमेंट किया गया डीसीए की तरफ से और कुवैत इंटरनेशनल एयरपोर्ट की तरफ से।
अगली खबर की ओर चलते हैं। अगली खबर दोस्तों जो आ रही है, number of expert working public and private sector. दोस्तों जो वहां पे जो 60 साल वाले जो वर्कर वहां पे काम करते हैं प्राइवेट सेक्टर और गवर्नमेंट सेक्टर में, सब मिला के लगभग वहां पे अड़सठ हजार वर्कर वहां पे काम करते हैं, जिनमें से चालीस हजार तीन सौ अस्सी वर्कर ऐसे हैं जिनकी उम्र 60 साल और चौसठ साल के बीच में है और सत्ताईस हजार छह सौ वर्कर है जिनकी उम्र लगभग पैंसठ साल के लगभग पैंसठ साल है। वहीं पे पांच हजार चालीस वर्कर जो एक्सपर्ट वहां पे काम करते हैं जिनकी उम्र 60 साल या 60 साल से ज्यादा है, वो लोग गवर्नमेंट सेक्टर में काम करते हैं और लगभग तीन हजार छह सौ तिरसठ वर्कर ऐसे जिनकी 60 साल और चौसठ साल के बीच में है, वो लोग गवर्नमेंट सेक्टर में काम करते हैं और पैंसठ साल वाला लगभग तेरह सौ संतानवे लोग काम करते हैं। तो दोस्तों कुल मिला के मान के चलिए नौ हजार एक्सपर्ट जो है वो गवर्नमेंट सेक्टर में वहां पे कुवैत में काम करते हैं। वहीं पे तिरसठ हजार एक्सपर्ट जो है वो वो साठ साल साठ साल और साठ साल के बीच में प्राइवेट सेक्टर में काम करते हैं और लगभग उस दिन में से दोस्तों छत्तीस हजार जो है वो उनकी उम्र साठ साल और चौसठ के बीच में है और छब्बीस हजार दो सौ लोग जो है वो पैंसठ साल के बीच में है। तो दोस्तों ये आंकड़ा निकाला गया कल के दिन। तो ये कुछ अपडेट्स थी, कुछ खबरें थी जो कुवैत से आ रही थी, मैंने अब तक शेयर किया। आशा करता हूँ वीडियो आपको अच्छी लगी हो। वीडियो अच्छी लगी वीडियो को लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें ताकि और भी लोगों को इसकी जानकारी हो सके। मिलते साथ ही।